प्रदेश की कांग्रेस सरकार द्वारा आए दिन नए नए फरमान जारी किए जा रहे हैं। इस बीच सुक्खू सरकार ने नया आदेश जारी कर दिया है। प्रदेश के विभिन्न विभागों में दो साल से अधिक समय से जो भी पद खाली पड़े हैं, उनको समाप्त करने का निर्णय लिया गया है। सभी विभागों को वित्त विभाग ने आदेशों का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए हैं। सरकार के इस फैसले से एक साथ हजारों नौकरियाँ समाप्त हो जाएगी। हमारे साथ हमारे संवाददाता धर्म प्रकाश ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ना है। जी धर्म, दो साल से ज्यादा का समय हो गया है सरकार को सत्ता में आए, नाम मात्र नौकरियाँ इस दौरान सरकार के द्वारा दी गई और अब इस तरह के आदेश जारी करना, क्या लग रहा है सरकार का रवैया?
देखिए, कर्मचारी हितैषी तो नहीं, कर्मचारी विरोधी यहाँ पर जरूर नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तादाद में ये पद खत्म किए गए हैं उससे ऐसा लगता है कि आने वाले वक्त में हिमाचल में अब जो नौकरियाँ हैं वो नाम मात्र की रह जाएँगी। एक साथ ये इतना बड़ा झटका दिवाली से पहले सरकार की तरफ से उन बेरोजगार युवाओं को दिया गया है जो कई सालों से सरकारी नौकरियों की तैयारी करते हैं, सरकारी नौकरी का सपना संजोए बैठे हैं। करीब करीब छह से आठ लाख बेरोजगार युवा प्रदेश में ऐसे हैं जो आ, रोजगार के लिए सरकारी नौकरी की तैयारियाँ कर रहे हैं, सरकारी नौकरी के सपने देख रहे हैं। और पिछले दो साल में जो खाली पद हैं, अभी के वक्त में हिमाचल प्रदेश में टोटल जो अलग अलग जो डिपार्टमेंट्स हैं उनमें टोटल करीब साठ से पैंसठ हजार वैकेंसीज हैं, पोस्ट ऐसी हैं जो खाली पड़ी हैं, और उनमें भी करीब पंद्रह से बीस हजार ऐसी हैं जो पिछले दो साल से खाली हैं। यानी कि पंद्रह से बीस हजार पद ऐसे हैं जो अब डायरेक्ट खत्म कर दिए जा रहे हैं। इसको लेकर तैयारी पूरी है। जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी सेक्रेटरी हैं फाइनेंस देवेश कुमार, उन्होंने इसे लेकर आदेश जारी किए हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट्स को अपने लेवल पे अधिसूचना जारी करने को भी कहा गया है और इसमें किसी भी तरह की देरी या लापरवाही या कोताही ना बरतने के स्पेशल निर्देश दिए गए हैं। मतलब कि सरकार कितनी ज्यादा गंभीर है इन पदों को खत्म करने के लिए, वो इसी बात से जाहिर होता है। अभी अभी हिमाचल के जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है वहाँ पर जो इक्यावन पोस्ट खत्म की गई हैं, इक्यासी आउटसोर्स एम्प्लॉइज जो ड्राइवर्स की पोस्ट पर थे उनको हटाने का फैसला लिया गया है। डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में उसको लेकर कर्मचारी लड़ाई लड़ ही रहे थे कि उससे पहले एक बार फिर ये बड़ा फैसला सरकार की तरफ से, बड़ा झटका सरकार की तरफ से दिया गया है। अब उन युवाओं को जो लगातार सरकार से रोजगार की आस लगाए बैठे थे, दो साल से ज्यादा का, दो साल तक का वक्त सरकार को सत्ता में आए हुए होने वाला है और चुनावी घोषणा पत्रों में प्रदेश की जो सरकार है, अभी जो कांग्रेस पार्टी है, उन्होंने अब लाखों रोजगार, पांच लाख रोजगार का वादा किया था। साथ ही साथ पहली कैबिनेट में ही एक, एक लाख से ज्यादा नौकरियाँ दिए जाने का वादा किया गया था, लेकिन चयन आयोग के भंग होने के बाद और दोबारा शुरू होने के बाद उस तरह से वो रोजगार और भर्तियाँ नहीं हो पा रही हैं जिस तरह से होनी चाहिए थी, जिस तरह की उम्मीद युवा लगाकर बैठे थे। ऐसे में सरकार के इस फैसले से उन सभी युवाओं को झटका लगा है।
साथ ही साथ उन युवाओं के भविष्य को लेकर भी ये कड़ा फैसला, बड़ा फैसला सरकार की तरफ से लिया गया है। प्रियंका।
जब दो साल पहले सत्ता में आई थी सरकार तो उन्होंने ओपीएस एक बड़ा मुद्दा था और कहीं ना कहीं ये कारण भी था कांग्रेस सरकार की जीत के पीछे का, और उस समय जो नौकरी का वादा पहली कैबिनेट में लिया गया था। अब धर्माणी जो है तकनीकी मंत्री वो कह रहे हैं कि इस तरह के निर्णय लेना जरूरी है क्योंकि ओपीएस बहाली के लिए संसाधन जुटाना जो है वो बेहद महत्वपूर्ण है। क्या लगता है आपको किस तरह सरकार का रवैया और किस तरह क्या आने वाले समय में इस निर्णय के बाद और जो पिछले जो भी निर्णय है, कर्मचारियों की बात करें, आम जनमानस से जुड़े निर्णय, बिजली के बिल को लेकर जो निर्णय लिए गए हैं, उनसे सरकार की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है क्या आने वाले समय में?
बिल्कुल, जाहिर तौर पर सरकार जिस तरह के फैसले ले रही है, ओपीएस का आपने जिक्र किया, इसी कांग्रेस पार्टी ने ओपीएस को भी एक बड़ा चुनावी मुद्दा बनाया था 2022 के इलेक्शन में, और उसी ओपीएस के दम पर कांग्रेस पार्टी सत्ता में आई थी। लेकिन अब उस ओपीएस को लागू करना अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में कितना मुश्किल साबित हो रहा है, ये बात राजेश धर्माणी के स्टेटमेंट से साफ जाहिर होती है। कल ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा था, हमने दर्शकों को वो साउंड बाइट सुनाई भी थी, जिसमें वो कह रहे हैं कि ओपीएस सुनने में बड़ा अच्छा लगता है लेकिन इसे लागू करना उतना आसान नहीं है और उसके लिए संसाधन जुटाने पड़ेंगे और संसाधन जुटाने के लिए कड़े फैसले लेने पड़ेंगे। यानी कि जिन कर्मचारियों ने सरकारी सेवा में रहते हुए रहने के बाद रिटायरमेंट के लिए ओपीएस की मांग की थी, उन कर्मचारियों की पोस्ट को खत्म करके ही ओपीएस का एक तरह से जुगाड़ किया जा रहा है। मतलब कर्मचारियों को उन्हीं के आ, आ, उन्हीं से जो वादा किया गया था उसको पूरा करने के लिए उन्हीं की नौकरी को दांव पर लगाया जा रहा है। ये एक तरीका सरकार अपना रही है और जाहिर तौर पर कर्मचारियों ने खुद भी नहीं सोचा होगा कि ओपीएस के लिए सरकार ये रास्ता भी कभी अपनाएगी। आ, उसको लेकर कर्मचारियों में जाहिर तौर पर नाराजगी तो है ही, लेकिन वो युवा जो सरकारी जो सरकारी नौकरी में आने के साथ साथ ओपीएस का भी एक आ, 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 सपना लेकर बैठे थे कि एक तो वो सरकारी नौकरियों में स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आएंगे और उसके बाद रिटायरमेंट के लिए ओल्ड पेंशन स्कीम की सौगात भी उन्हें मिलेगी। अब दोनों तरफ से उन्हें नुकसान उठाना पड़ रहा है, क्योंकि एक तरफ नौकरियां नहीं मिलेंगी, पोस्ट खत्म कर दी जा रही हैं, दूसरी तरफ बिजली बोर्ड में तो ओपीएस लागू हुआ भी नहीं है, उसको लेकर कर्मचारियों की अपनी लड़ाई है। तो अब कुल मिलाकर सचिवालय कर्मचारी हो, बिजली कर्मचारी हो, आम जनता हो और अब फिर युवा ही क्यों ना हो, हर तबका प्रदेश की जनता का ऐसा है जो सरकार से अब मुखर होता नजर आ रहा है। और इस बीच मुख्यमंत्री लगातार ये दावा कर रहे हैं कि प्रदेश सरकार को एक बेहतर स्थिति में लाने के लिए वो ये कड़े फैसले ले रहे हैं, लेकिन ऐसे कड़े फैसले जिनकी वजह से प्रदेश की जनता को ही नुकसान पहुंच रहा हो, ऐसे कड़े फैसलों से जनता कहां तक सरकार का साथ देगी, आप कहां तक सरकार को जनहितैषी मानेगी, ये बड़ा सवाल है। और इस बीच मुख्यमंत्री ये भी कहते हैं कि आने वाले वक्त में 2026 तक, 2028 तक प्रदेश को आत्मनिर्भर राज्य बनाना है। कैसे वो सपना पूरा होगा, कैसे सरकार उस रोड मैप पर चलेगी, कैसे उस टारगेट को अचीव करेगी, ये अपने आप में सरकार को भी सोचने वाली बात फिलहाल है। प्रियंका।
ठीक है, ठीक है, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया धर्म प्रकाश। तो सरकार ने एक बड़ा झटका बेरोजगार युवाओं को दिया है और हिमाचल में जो भी पद है 2 साल से जो खाली पड़े हैं उनको समाप्त करने का ये निर्णय आने वाले समय में सरकार के लिए कितनी मुश्किलें पैदा करता है ये देखना होगा।